जो कि बुरोंड़ा के पत्थर रोट में इस्थित है, यहां पर छोटे बच्चों को शिक्षा दी जाती है जो pre nursery होता है या play school के नाम से school चल रहा है, यहाँ पर बच्चों को पढ़ाई कराई जाती है, उनके साथ खेला जाता है, तो कुछ हम भी ऐसा ही करेंगे अब इन बच्चों के साथ में, कुछ पढ़ने की भी बात करेंगे, कुछ खेलने की भी बात करेंगे, तो चलिए आपक स्कूल के front office में आ चुके हैं, अब यहाँ पर बच्चे जो है, प्रेयर के लिए तैयारी कर रहे हैं, और वो अब प्रेयर करेंगे, तो चलिए आपको दिखाते हैं कि इनके स्कूल की जो शुरुवात होती है, वो किस तरह के प्रेयर से होती है, आईए देखते हैं, आईए और जो कर देखते हैं, आईए वोड़के इनके जो कि आएएंग के खने एंड मे कोसित्स कर चूल के खने ऑन अब हम आ पहुँचे हैं बच्चों के बीच और अब इनके साथ हम मस्ती करेंगे मस्ती के लिए तयार तो चलिए अब हम बच्चों के साथ में मस्ती करते हैं और सबसे पहले सबसे छोटा बच्चा सबसे पहले कौन बोलेगा कौन कौन बोलेगा कौन बोलेगा क्या नाम है तुम बताओ जोर से जोर से टासिन उल्ला और पापा का नाम क्या है चासिन उल्ला कहन बड़े हो करके क्या बनोगे बोलो, पढ़ाई कर रहे हो न, तो पढ़ाई लिखाई करने के बाद क्या बनोगे बोलो, बोलो अब चलो हम पूछते हैं, कि डॉक्टर कौन-कौन बनेगा, हाथ उठाओ और पुलिस में कौन-कौन जाएगा सर्ब, पुलिस में और किर्केट प्लेयर कौन बनेगा सर्ब, तुम लोग, तुम कुछ नहीं बनना है तुम क्या बनोगे, कुछ नहीं बनना है, कुछ भी नहीं क्या नाम है तुमारा नाम बताओ, नाम बताओ चलिए छोटी बच्ची आईए आप इधर आई, इधर ही आई क्या नाम है आपका ख्यातिया ख्यातिया अच्छा आप क्या बनिएगा बड़ी हो जाएंगी तो क्या बनिएगा क्या क्या बनिएगा डॉक्टर बनना है पुलिस बनना है खिलाडी बनना है क्या बनना है ने पर क्या आपके हई अचा आजम बंन करके दिखा ठीज़ाओ से करकी आ कि प्लोज वाइज अची है आग बंन करो जास्ट आज बंन कर तो इसे करो नात निका लो । इधर इधर नाध निका लो अग्ई जोरणार तालीस के लिए बजा के लोगस सब को खुआप ब्लब तो चलिए देखा आपने इन प्यारे बच्चों को, ये सब बच्चे जो है वह प्लेज को बच्चे हैं, शोटे बच्चे हैं, इनको पढ़ाई के साथ, इनको खिलाया भी जाता है, खिलाया मतलब खाना नहीं, लेकिन इनके साथ खेला जाता है, तो चलिए आज हम इनके साथ खेलते हैं और अपना पहला जो राउंड है वो बलून का राउंड है तो चलिए देखते हैं कौन बच्चा कितनी बलून फुलाता है जो बच्चा सबसे ज़्यादा बलून फुलाएगा उसको हम कुछ न कुछ अवार्ड जरूर देंगे तरफ से चलिए अब अपने बलून रोंड पे चलते हैं एक मिनिट का टाइम देते हैं और देखते हैं कि कौन सा बच्चा कितनी जल्दी बलून फुलाता है क्योंकि बच्चों को छोटे बच्चे हैं बांध नहीं पाएंगे लेकिन उनकी कॉंटिंग जो है करनी है कि ठीक है और अब आपका समय स्टार्ट होता है अब स्टार्ट आप लुए आपको देखिए और पहले को जल्दी जल्दी ताली बजा ताली बजा पीछे से बच्चों चलिए एक प्रॉए बप्रान्ट ह पीजिन ऑिखर बढ़ो दे के वीजब के बच्चों प्रॉए लुए ननकी पान्ट प्रॉए झाफके बच्चों झाल यहाई reserved झ líक है प्रित पिर से सब हवाइस काट आई हाथ में लीजिए हाथ में लीजिए हाथ में लीजिए तीनों अब अब जो यहां की जो मैडम है मैडम आप लोग देखिएगा इन तीनों के बीच में competition दिखाई पर रहा है क्योंकि इन तीनों नहीं बलून फुलाया है अब इनको देखना है कि इनकों सबसे पहले बलून कौन फुलाता है ready start चलिए इन तीनों ने बलून फुला दिया है अब मैडम जो है जो बहुत बारिकी से जाच कर रही थी अब वो बताएंगी कि कौन सा विनर है मौसीं में बलून फुलावाली पर्तियोगिता को जीत लिया है तो चलिए बलून फुलावाई पर्तियोगिता जो बच्चों के बीच लिए थे इस में ये बुलन फुलाने के competition को जीता है और इन्होंने balloon फुलाया क्या नाम है आपका महसिन आपके father का नाम क्या है और यहां पर पढ़ाई कर रहे हैं बड़े हो करके क्या बनना चाहते है मौसिन ने बलून परतियोगीता को जीता है और सबरंग समाचार की तरफ से बच्चे को की होसला अफजाई के लिए एक प्यारा सा गिफ्ट है आये मौसिन और हमारे बीच इस स्कूल के डिरेक्टर है वो है हमारे साथ और उनके हाथों से बच्चे को हम ये गिफ्ट दिलवाते हैं देखा आपने हमारे साथ में बलून प्लाव परतियोगीता का वीनर भी साथ में बैठा है लेकिन यहां पर लेंगे एक छोटा सा आप